Hello, welcome to Ken Studies. जैसा कि हमने आ, कल बताया था कि मैं आर्गुमेंट राइटिंग पे बना चुका था और वो रिपोर्ट राइटिंग पे दिखाऊँगा। तो सेम Candidate, जिस Candidate का हमने कल आर्गुमेंट दिखाया था सेम टेस्ट का, उसी Candidate का आज मैं एक रिपोर्ट आपको दिखा रहा हूँ। वो अंकुश सिंगला, अंकुश सिंगला 191 रैंक, पेपर 2 82 मार्क्स, ठीक है, पेपर 2 82 मार्क्स है, पेपर 1 में उनका 103.99 और इंटरव्यू में उनका 105 मार्क्स। तो ये हम ऑलरेडी चीजें बता चुके हैं। तो सेम Candidate का आज हम एक रिपोर्ट सैंपल दिखा रहे हैं, आप उसको देखें और जो भी आर्गुमेंट का नहीं देखे हैं उसको भी आप देखें, इसको भी देखें, ठीक है। तो ये हम एक आज रिपोर्ट दिखा रहे हैं। इसमें जो टॉपिक था arm forces special power act, जो arm forces special power act है अफ्सपा, ठीक है, तो अफ्सपा के बारे में लिखना है। तो देखो ये आपका फॉर्मेट होता है, लेकिन देखो यहाँ इन्होंने एक चीज गलत किया। जनरली जो किसी न्यूज़पेपर का नेम आपको नहीं लिखना है, जैसे आपने स्पेशल करस्पॉन्डेंट लिख दिया एबीसी, और एबीसी न्यूज आप लिख सकते हो, एबीसी टाइम्स लिख सकते हो, या एक्स वाई जेड लिख सकते हो, एक्स वाई जेड टाइम, या फिर संडे स्पेशल, या फिर संडे मॉर्निंग जो भी है, ये सारी चीजें लिख सकते हो। लेकिन जनरली नेम ना लिखो तो ज्यादा अच्छा, क्योंकि देखो क्या है कि हम किसी न्यूज़पेपर या इस चीज को हाईलाइट नहीं कर रहे हैं। नॉर्मली यही होना चाहिए, जितने भी देखोगे सैंपल, बट स्टिल ऐसा लिख दिए हो तो ऐसा नहीं है कि वो, लेकिन कहीं ना कहीं हो सकता है कि 0.5 मार्क्स ही, और आप देख ही चुके हो कि 0.5 का एक मैं कई वीडियो में मैं बता चुका हूँ, 0.1 मार्क्स का बहुत मायने रखता है, ठीक है। किसी का जस्ट इमेजिन करो कि 280.49 इसको लिखा जाएगा 280, किसी का 280, सॉरी हाँ 280 पॉइंट आपका 51, ये कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन इनका 281 लिखा जाएगा। There is a huge difference. तो ये चीजें हैं कि इसमें ये चीज इनका गलत है। तो ऑब्वियसली देखो 2018 बैच का था ये, इनफैक्ट नाइनटीन्थ टेस्ट 2018 वाले बैच में हमने था, जो 2018 के CAPF, तो उसमें हमने टोटल टेस्ट जो था 20 करवाया था। तो ये 19 टेस्ट नंबर 19 का ये था। लास्ट एक जो टेस्ट था वो फिफ्थ को, फिफ्थ ऑफ अगस्त को, चूंकि 2000 आपका 18 में जो एग्जाम हुआ था वो ट्वेल्थ ऑफ अगस्त को हुआ था। तो ये वाला टेस्ट जो था ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई को, उसके बाद एक जो था वो फिफ्थ ऑफ अगस्त को टेस्ट लिया गया था। तो एक और कॉपी है, हम इन कमिंग डेज में और भी हम इनका।
दिखाएँगे, ठीक है। तो ये है, ये और Candidate है तो उसका भी दिखाया जाएगा, तो आप इसको देखें। तो arm forces special power act के बारे में अब देखो, arm forces special power act gives a special, uh, gives armed forces, sorry, a special forces to armed forces। देखो a special power एक तरह से ये गलत एक्चुअली लिखा हुआ है, तो देखो a special power, ठीक है, to armed forces, uh, to kill anyone, जी नहीं, ये देखो अब यही चीजें है, ये किल नहीं है कि ये चीजें है कि आप अपने ड्यूटी के ड्यूरेशन में you can use force up to minimum force. अब वो मिनिमम फोर्स में डेथ भी हो सकता है, तो कहीं ना कहीं ये चीजें ये सही से नहीं लिखे हैं, लेकिन जो है एज सच मैं दिखा रहा हूं कि इन्होंने ये लिखा है और उसके बाद भी ये सेलेक्ट हुए हैं। On the case of suspicion and arrest anyone without any warrant and no criminal case can be initiated against them. यानी देखो आर्म फोर्सेस, जहां आप जान रहे हो कि लॉ एंड ऑर्डर जो होता है, लॉ एंड ऑर्डर वो स्टेट गवर्नमेंट का ड्यूटी है, स्टेट गवर्नमेंट। लेकिन जब जिस एरिया में स्टेट जो है, स्टेट पुलिस जो है वो लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करने के सिचुएशन में नहीं होती है, अब तो ये क्या होता है कि वहां सेंट्रल असिस्टेंस लिया जाता है। तो आप जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस में असिस्टेंट कमांडेंट जो बन रहे हो, बनोगे या जो बन चुके हैं, तो उनका काम क्या है कि आप स्टेट पुलिस को असिस्ट करोगे। तो जिस एरिया में, जिसे डिस्टर्ब एरिया, डिस्टर्ब्ड एरिया जिसे घोषित किया गया है, तो जो डिस्टर्ब एरिया है तो वो, और वहां arm forces special power act यदि लगा है, वन टाइम यदि लग गया तो सिक्स मंथ तक कम से कम लगा हुआ रहेगा। अब देखो ये यहां भी इन्होंने गलत लिख दिया, it was firstly implemented in Punjab, no, first implemented in Nagaland. Nagaland जो नागा इंसर्जेंसी ग्रुप था वो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे थे, तो नागा इंसर्जेंसी को खत्म करने के लिए, उसे कम करने के लिए, उस पर कंट्रोल करने के लिए arm forces special power act Nagaland में सबसे पहले लगाया गया था। तो देखो चूंकि ये टेस्ट है, आप टेस्ट में गलती करोगे तो वहां हम सुधार कराएंगे, फिर उसके बाद ही तो आप चेंज करोगे अपना फाइनल में। ऐसा नहीं है फाइनल में भी कोई हंड्रेड परसेंट सही नहीं लिख देता है। देखो हंड्रेड परसेंट सही प्रॉपर एग्जैक्ट लिखेगा तो किसी को भी आप वन हंड्रेड फिफ्टी भी तो पेपर वन में, पेपर टू में मिल सकता है। लेकिन आज तक मैंने किसी को नहीं सुना है कि हंड्रेड परसेंट बहुत कम लोगों को मिलता है। हंड्रेड समथिंग एक मेरा फ्रेंड है असिस्टेंट कमांडेंट, तो वो मणिपुर का है कोबरा में, तो शायद उसने बोला था वन हंड्रेड प्लस हमारा शायद आया था। लेकिन एक्सेप्शनल होते हैं, तो कहीं ना कहीं आप वहां भी गलती करते हो, हर कोई गलती करते हैं, तो कोई वो दिक्कत नहीं। अब देखो ये आपका, तो इसमें कहीं ना कहीं ये प्रभावित होगा। तो ये नागालैंड में।
in free India and it is applied where there is imbalances or harsh real, uh, security situation and it is implemented by central government. For now, it is placed in Jammu and Kashmir, Nagaland, Assam and some areas of Arunachal Pradesh. It can be applied in whole state or part of it. It was in news in recent time because of its extensive powers to kill anyone, and people of Manipur protested against this special power. And Supreme Court in its judgment said that judicial review is a basic feature of the constitution and all are equal in the eyes of law and no one can get blanket protection of this blatant act of human violence. यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि देखो ऐसा नहीं है कि आप जिसको मर्जी है वो किल, तो किल शब्द यहाँ नहीं लिखना है। देखो कहीं ना कहीं वो प्रभावित होता है कि यूज मिनिमम फोर्स, तो उस फोर्स के तहत कि up to extent of killing of someone, कि उस ड्यूरेशन में कोई भी किसी का डेथ भी हो जाता है। जस्ट इमेजिन करो कि आप सिक्योरिटी फोर्सेस में हो, आप उस एरिया में पोस्टेड है जहाँ arm forces special power act लगा हुआ है। अब उस ड्यूरेशन में आपने किसी को बोला हाँ रुकना है, अब वो रुका नहीं या आप पर फायरिंग करने लगा या भाग रहा, तो आप सस्पिशन में आप गोली चला सकते हो, जो भी एक्शन ले सकते हो। तो उसमें तो ड्यूटी के ड्यूरेशन में आप during the course of your duty if someone get killed then you will not be charged of murder and all. लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा ऐसा नहीं है, उसकी जांच होनी चाहिए, उसका ऐसा नहीं है कि आप जस्ट मिसयूज करोगे। अब इसमें देखो एक जस्टिस जीवन रेड्डी कमेटी है। अब ये यदि आप जानते हो arm forces special power act अभी भी वैलिड है, आप इसको ये कर लोगे। Justice Jeevan Reddy committee, justice Jeevan Reddy committee जो सुप्रीम कोर्ट के रिटायर जज हैं, तो recently central government has eased out their act from certain areas such as of Jammu and Kashmir, Tripura, Mizoram and Assam government was given power to continue it or disband it according to security forces officers. Without this right, they cannot work as it will decrease their effectiveness and create fear of prosecution among soldiers. According to them, hardly 1 to 2% of fake encounter cases are available and armed forces, courts and tribunals are taking strict actions for culprits. They are also agree with the removal of this act when situation persists. It is for the central center uh, central होना चाहिए, central government to decide whether to continue with it or discontinue it. तो ये इनका सच लिखा था। देखो इन स्पाइट ऑफ बहुत सारी मिस्टेक्स हैं।
मिस्टेक्स के बावजूद भी देखो 82 इनका टोटल जो भी आया फाइनल में आया, तो आप ग्रेजुअली लिखोगे, फर्स्ट में आपको शायद थ्री आवर्स में कंप्लीट नहीं कर पाओगे, तो आप थोड़ा सा ज्यादा टाइम लो, लेकिन कंटिन्यू एटलीस्ट ये टारगेट रखो कि हमको पूरा करना है। तीन घंटे लगे, साढ़े तीन घंटे लगे, फिर धीरे धीरे जैसे दो तीन टेस्ट लिखे, उसके बाद ये है कि हमें टाइमली कंप्लीट करना है। कुछ गलत होगा तो ठीक है, उसका हम सॉल्यूशन प्रोवाइड आपको करवा रहे हैं। यदि आप टेस्ट लिखते हो तो उसका सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जा रहा है, आप उससे देखो सीखो। ऐसा नहीं है, मैं मैं हमेशा बोलता हूँ कि you can write better than mine. हम जो लिख रहे हैं आपको प्रोवाइड करवाते हैं, वो उससे आप बेटर लिख सकते हो, लेकिन आप कोशिश तो करो। रैंडमली एक्सेप्शनल Candidate, अब सपोज कोई Candidate है ऑलरेडी मास्टर्स किए हुए हैं या फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी या रेपुटेड इंस्टीट्यूट से ग्रेजुएशन किए हुए हैं या आर्ट्स में या स्टीफेंस और श्री राम कॉलेज और लेडी श्री राम से पढ़े हुए हैं, अब उसमें से आपकी एक्सेलेंट राइटिंग स्किल्स है तो नो डाउट आप जाओगे लिख लोगे। लेकिन मैं मीडियम Candidate जो जनरल Candidate है, सिंपल Candidate से है, तो आप प्रैक्टिस करोगे तभी। समटाइम क्या होता है ना कि आप कुछ भी लिखते हो तो उस समय आपको नहीं पता चलता है कि हम क्या गलत लिख रहे हैं। जब आपको फीडबैक मिलता है, जब आपको बताया जाता है कि अच्छा अच्छा ये आप गलती कर रहे हो, तब आपको रियलाइज होता है और बार बार मल्टीपल टाइम आप मिस्टेक करोगे तो वही तो आपका फिर सुधार होगा। तो ये सैंपल था, हम कमिंग डेज में और भी दूसरे टॉपिक्स भी दिखाएंगे। तो जो भी है इसको पॉज करो और पढ़ो, उसको देखो, चीजों को समझो, ठीक है। तो होप कुछ भी क्वेश्चंस क्यूरी है तो वो हमें कमेंट बॉक्स में बेटर डालो। जो भी पब्लिक क्वेश्चन हो, जो नॉर्मल केसेस में हो, जो आपका प्राइवेट कुछ क्वेश्चंस होते हैं कि चलो आ, हमें पब्लिक में नहीं डालना है, तो आप हमें व्हाट्सएप पे डाल सकते हो, या फिर इस नंबर पे आप टेलीग्राम में भी टेलीग्राम में भी पर्सनल मैसेज कर सकते हो। जिनको टेस्ट देना है वो Ken Studies पे जाकर के टेस्ट दे। Thanks for watching this, have a nice day.